नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल और greetings. If you like my channel, subscribe it, kindly like and share to all. आज हम Daily use sentences करेंगे। वह खेलना शुरू कर देता है, तो ऐसे वाक्यों को हम start से बनाते हैं और start के बाद जो भी वर्ब होता है उसमें आईएनजी जोड़ते हैं। तो he starts playing. वह खेलने लगा यानी कि उसने खेल प्रारंभ कर दिया, तो इसको बनाएंगे वह के लिए ही और खेलने लगा के लिए started playing, he started playing. वह खेलना शुरू कर देगा, वह के लिए ही और खेलना शुरू कर देगा, तो इसके लिए हम विल लगाएंगे, will start playing, he will start playing. उसने खेलना शुरू कर दिया है यानी कि खेलना शुरू कर दिया यानी कि present perfect tense, he has started playing. उसने खेलना शुरू कर दिया था, खेलना शुरू कर दिया था यानी काम हो चुका था, यानी past perfect tense, he had started playing. वह खेलना शुरू कर चुका होगा, ये आपका फ्यूचर परफेक्ट टेंस है, he will have started playing. उसे खेलना शुरू कर देना चाहिए, चाहिए के लिए हम शुड का इस्तेमाल करेंगे, he should start playing. वह खेलना शुरू कर सकता है, यहाँ पे कर सकता के लिए कहना आएगा तो he can start playing. वह खेलना शुरू करने जा रहा है, खेलना शुरू करने जा रहा है तो यानी is going to start playing, तो he is going to start playing. वह खेलना शुरू करने जा रहा था, शुरू करने जा रहा था यानी कि was going to start, he was going to start playing. वह खेलना शुरू करने की हिम्मत करता है, हिम्मत करने के लिए हम dare का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए सेंटेंस ऐसा होगा, he dares to start playing. उसने खेलना शुरू करने की हिम्मत की, हिम्मत की के लिए हम डेयर्ड का इस्तेमाल करते हैं, he dared to start playing. वह खेलना शुरू करने की हिम्मत करेगा, हिम्मत करेगा के लिए will dare आएगा, he will dare to start playing. उसे खेलना शुरू करना है, करना है के लिए हम ऐसे वाक्यों में हैज़ टू का इस्तेमाल करते हैं, he has to start playing. उसे खेलना शुरू करना था, ऐसे वाक्यों में हैड टू का इस्तेमाल होता है, he had to start playing. वह खेलना शुरू कर सका, सका के लिए कुड आता है, he could start playing. वह खेलना शुरू कर सकता था, सकता था के लिए could have plus verb की थर्ड फॉर्म आती है, he could have started playing.
उसे खेलना शुरू कर देना चाहिए था। चाहिए था के लिए हम should have plus verb की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। He should have started playing.